हेलो एवरीवन, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। Z+ Study पर आपका स्वागत है। आइए करते हैं शुरुआत इस वीडियो की, जिसमें 25 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। अगर आप 20 से ज़्यादा प्रश्नों के सही सही उत्तर दे पाते हैं तो आप ये समझ सकते हैं कि आपकी प्रैक्टिस सही है, लेकिन प्रैक्टिस जारी रखें। दोस्तों लेते हैं आज का पहला प्रश्न, और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा और 4 ऑप्शन भी दिए जाएंगे। लेते हैं आज का पहला प्रश्न। प्रश्न है, जैन दर्शन के अनुसार जीन, जिसे इंग्लिश में जीना बोलते हैं, शब्द का अर्थ क्या है, बताएं। इसका आंसर होगा ए, यानी कि कॉन्करर, यानी कि विजेता, यानी जीन का अर्थ होता है विजेता। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी का बाह्यतम ठोस भाग है, बताएं। इसका आंसर होगा सी, यानी कि क्रस्ट। अगला प्रश्न लेते हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? आपके सामने ये 4 ऑप्शन हैं, बताएं। इसका आंसर होगा डी, यानी मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास। अगला प्रश्न लेते हैं। चौथा प्रश्न है, बेंजीन अणु की संरचना में बंधन कोण यानी डिग्री में कितना होता है? इसका आंसर होगा डी, यानी 120 डिग्री। पांचवा प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय की पहल उड़ान में अ का मतलब क्या होता है, बताएं। इसका आंसर होगा ए, यानी आम। इसका पूरा नाम होता है दोस्तों उड़े देश के आम नागरिक। अगला प्रश्न लेते हैं। छठा प्रश्न है, जनवरी 2020 तक की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल हैं, बताएं। आपके सामने ये 4 ऑप्शन हैं, बताएं। इसका आंसर होगा डी, यानी गिरीश चंद्र मुर्मू। सातवां प्रश्न लेते हैं। सातवां प्रश्न है आपके स्क्रीन पर, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इसका आंसर होगा ए, यानी 29 अगस्त को, और ये मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद की जयंती पे। आठवां प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में कौन सी कंपनी ने 10 लाख करोड़ के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली पहली भारतीय कंपनी बनी है?
इसका आंसर होगा सी, यानी रिलायंस। अगला प्रश्न लेते हैं। नवा प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्य, जिसे हम एसडीजी बोलते हैं, के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? आपके सामने ये चार ऑप्शन है, बताएँ। इसका आंसर होगा डी, यानी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, एसडीजी थ्री। दसवां प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों 2018 में निम्नलिखित में से कौन जन समूह कोष के माध्यम से लोगों के लिए सड़क बनाकर सुर्खियों में आया, जिसने मणिपुर के सुदूर गांवों को जोड़ने में सहायता की? अब ऑप्शन की ओर चलते हैं। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, बताएँ। इसका आंसर होगा बी, यानी आर्मस्ट्रॉन्ग पाम। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, पृथ्वी पर ज्ञात सर्वाधिक घनत्व वाले स्थिर तत्व का नाम क्या है? इसका आंसर होगा ए, यानी ऑस्मियम। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस धरोहर इमारत का उल्लेख उन धरोहर इमारतों में नहीं किया गया है जिन्हें जनवरी 2020 में अपनी दो दिवसीय पश्चिम बंगाल यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया था? बताएँ। बारहवां प्रश्न है। इसका आंसर होगा सी, यानी बेलूर मठ मंदिर। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, जनवरी 2020 तक मेक इन इंडिया कार्यक्रम डैश द्वारा लागू किया गया था। पहला ऑप्शन आपके सामने है, बाकी तीन ऑप्शन भी दिखाया जा रहा है, बताएँ। इसका आंसर होगा बी, यानी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों, नृत्यों और उनके मूल राज्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? इसका आंसर होगा डी, यानी यक्षगान। यक्षगान कर्नाटका का नृत्य है। सतरिया असम का है और कलारी पयट्टू ये तमिलनाडु का है। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, राज्यों के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? बताएँ। इसका आंसर होगा ए, यानी राज्य का राज्यपाल। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित विद्वानों में से कौन सा विद्वान आर्यों के तिब्बत गृह सिद्धांत से संबंधित है? आपके सामने ये एक ऑप्शन है, बाकी तीन ऑप्शन दिखाया जा रहा है, बताएँ।
इसका आंसर होगा ए, यानी कि दयानंद सरस्वती। सत्रहवां प्रश्न लेते हैं आज का। प्रश्न है दोस्तों, हवा में ध्वनि का वेग कितना है? इसका आंसर होगा बी, यानी 343 मीटर पर सेकेंड। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश के साथ नहीं मिलती है? बताएँ। इसका आंसर होगा सी, यानी उड़ीसा नहीं मिलती है, लेकिन गुजरात, राजस्थान और उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की सीमा के साथ मिलती हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न है, ग्रेट इंडियन नॉवेल के लेखक कौन हैं? इसका आंसर होगा ए, यानी शशि थरूर। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, टोर डैश की इकाई है, किसकी इकाई है बताएं। आपके सामने चार ऑप्शन हैं, बताएं। इसका आंसर होगा बी, यानी प्रेशर यानी दाब, दबाव। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों इक्कीसवां, ये है प्रोपेन में क्रमशः कितने कार्बन और हाइड्रोजन परमाणु हैं? बताएं। इसका आंसर होगा सी, यानी तीन और आठ, यानी कि कार्बन तीन होते हैं और हाइड्रोजन परमाणु होते हैं आठ। अगला प्रश्न लेते हैं। बाईसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर, किस टीम ने सबसे अधिक बार फेडरेशन कप फुटबॉल टूर्नामेंट जीता है? बताएं। इसका आंसर होगा बी, यानी मोहन बागान कप। मोहन बागान टीम का नाम है। अगला प्रश्न लेते हैं। तेईसवां प्रश्न है आपके सामने, इनमें से किस राज्य में अशोक की जौगढ़ शिला राजाज्ञा यानी कि रॉक एडिक्ट स्थित है? बताएं। इसका आंसर होगा बी, यानी उड़ीसा। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न है, रामसर सम्मेलन का लक्ष्य डैश का संरक्षण करना है, बताएं। आपके सामने एक ऑप्शन है, बाकी ऑप्शन भी दिखाए जा रहे हैं, बताएं।
इसका आंसर होगा डी, यानी आर्द्र भूमि। अगला प्रश्न लेते हैं, आज का आखिरी प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पशु को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में जगह नहीं मिलती है? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, बताएं। इसका आंसर होगा ए, यानी ऊंट। ऊंट को जगह नहीं मिलती है, लेकिन अगर हम बुल यानी सांड बोले और घोड़ा और सिंह यानी लायन, इसको जगह मिलती है। दोस्तों आज का ये आखिरी सवाल था। आपको ये 25 प्रश्नों की जो सेट है ये कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।